Dosto आज की इस video में हम कंपेयर करेंगे Nokia PureBook X14 Core और Redmibook 15 Pro। आज की इस video में हम इन दोनों के बीच में कंपेयर करेंगे और जानेंगे कि आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आपके लिए कौन सा लैपटॉप सही रहने वाला है। हम लोग यहाँ पे video की स्टार्टिंग करते हैं इसके फिजिकल ओवरव्यू से। तो यहाँ पे जो बिल्ड क्वालिटी है दोनों ही लैपटॉप्स की बहुत ज़्यादा बेसिस है, प्लास्टिक की ही मिलती है। फॉर्म फैक्टर के मामले में नोकिया का लैपटॉप काफ़ी अच्छा है, 1.4 केजी का है। तो यहाँ पे अगर आपको फील्ड वर्क करना है या तो ले लेके घूमना है, डेफिनेटली नोकिया का लैपटॉप काफ़ी सही रहने वाला है। रेडमी का लैपटॉप थोड़ा सा बल्कि आपको देखने को मिलता है। इसके बाद जो वेबकैम है आपको दोनों में एच डी वेबकैम मिल जाएंगे, यानी कि सेवन ट्वेंटी पी वाले, तो इसमें क्वालिटी आपको अच्छी मिल जाती है। और जो कीबोर्ड है आपको दोनों ही लैपटॉप में नॉन बैकलिट मिलती है, मतलब लाइटें नहीं जलेंगी। इसके बाद अगर यहाँ पे पोर्ट्स की बात करें तो यहाँ पे पोर्ट्स के मामले में कहीं ना कहीं मुझे रेडमी का वाला लैपटॉप मुझे सही लगा। आपको यहाँ पे नोकिया में एक ही खाली यहाँ पे यूएसबी टाइप वाली पोर्ट मिलती है, जो कि आपको रेडमी में तीन देखने को मिल जाएंगी। बाकी यहाँ पे जो H D M I ports है, three point five M M वाली जो कॉम्बो जैक होती है, और यहाँ पे जो बेसिकली, अ, एस डी कार्ड का जो स्लॉट है वो आपको यहाँ पे दोनों ही लैपटॉप्स में देखने को मिल जाता है। लेकिन नोकिया में हमको बेसिकली यहाँ पे केंसिंगटन लॉक और जो आर जे फोर्टी फाइव जो कि लैंड पोर्ट होती है ये आपको नहीं मिलती, जो कि आपको रेडमी में मिल जाती है। पोर्ट्स के मामले में डेफिनेटली रेडमी का लैपटॉप थोड़ा सा सही है। इसके बाद अगर यहाँ पे डिस्प्ले की बात करें तो नोकिया का 14 इंचेस का है, तो आप लोग इससे यहाँ पे अंदाज़ा लगा पा रहे होंगे कि फील्ड वर्क है तो डेफिनेटली नोकिया आपके लिए सही रहने वाला है। बाकी जो रेडमी है 15.6 इंचेस का थोड़ा सा बड़ा डिस्प्ले है। बाकी दोनों फुल एच डी है, I P S L C D panel मिल जाता है, तो आपको क्वालिटी अच्छी देखने को मिल जाएगी। और जो व्यूइंग एंगल एक्सपीरियंस है, आप लोग यहाँ पे जिस भी एंगल से देखिए आपको यहाँ पे कलर्स डिस्टॉर्ट होते हुए देखने को नहीं मिलेंगे। लेकिन यहाँ पे नोकिया में आपको ग्लॉसी पैनल मिलता है और वही जगह रेडमी में आपको एंटी ग्लेयर यानी कि मैट फिनिश के साथ आपको यहाँ पे डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा। इसके बीच में थोड़ा सा फर्क होता है, या मान लीजिए कि आप लोग यहाँ पे लैपटॉप एक जगह रख के यूज़ कर रहे हैं, मान लीजिए पीछे आपका कोई बल्ब लगाया या तो कोई, अ, रॉड वॉड लगाए वो जल रहा है, तो यहाँ पे उसका रिफ्लेक्शन आपको नोकिया में देखने को मिलेगा, लेकिन रेडमी में देखने को नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे आपको रेडमी में उसको लेके कोई भी इशू नहीं होगा, लेकिन नोकिया में हो सकता है। बाकी यहाँ पे सिक्सटी हर्ट्ज का नॉर्मल सा स्क्रीन रिफ्रेश रेट आपको दोनों ही लैपटॉप में मिलता है, कोई हायर स्क्रीन रिफ्रेश रेट नहीं मिलेगा। बाकी जो ब्राइटनेस है नोकिया ने ऑफिशियली कंफर्म किया है कि आपको इसमें टू फिफ्टी नीट्स तक की ब्राइटनेस मिल जाती है, और बाकी रेडमी में यहाँ पे कोई भी ऑफिशियली नहीं बताया है। अ, यहाँ पे मेरे हिसाब से टू ट्वेंटी से लेकर टू, अ, टू फिफ्टी नीट्स तक की आपको ब्राइटनेस मिल जाती है। इंडोर के हिसाब से ठीक है, बाहर जाएंगे सनलाइट प्रेजेंट है तो उसमें आपको डिस्प्ले थोड़ा सा कम ब्राइट फील हो सकता है। कुछ और अगर डिस्प्ले के फीचर्स को देखें तो यहाँ पे दोनों कंपनीज ने कुछ भी नहीं बताया कि कितने परसेंट एन टी एस सी है, लेकिन जो मेरा एक्सपीरियंस है वो यहाँ पे यही कहता है कि आपको दोनों ही लैपटॉप में लगभग forty five percent N T S C मिल जाता है, जो कि इक्विवेलेंट होता है sixty two sixty five percent S R G B. तो यहाँ पे कलर एक्यूरेसी आपको यहाँ पे ठीक ठाक सी देखने को मिलने वाली है, बहुत ज़्यादा अच्छी देखने को नहीं मिलेगी। तो डिस्प्ले क्वालिटी आपको दोनों में अच्छी मिल जाती है, बस आप लोग खाली इसका ध्यान रखिएगा कि आपको छोटा लैपटॉप पसंद है कि बड़ा लैपटॉप पसंद है। और इसके बाद अगर यहाँ पे, अ, प्रोसेसर की बात करें तो आपको दोनों ही में यहाँ पे इंटेल की तरफ से आने वाली core i five eleven generation मिल जाता है, लेकिन ये दोनों जो चिपसेट है वो सेम नहीं है, क्योंकि जो नोकिया में मिलती है वो हमको यहाँ पे one one three five G seven वाली मिल जाती है और रेडमी में हमको यहाँ पे one one three zero zero H वाली मिल जाएगी। इसके बीच में थोड़ा डिफरेंस है, उसके बारे में मैं थोड़ा आगे बात करूंगा। बाकी यहाँ पे दोनों ही चिपसेट यहाँ पे क्वाड कोर यानी कि चार कोर्स और आपको यहाँ पे आठ थ्रेड्स आपको देखने को मिल जाएंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे दोनों ही लैपटॉप्स में यहाँ पे कोई भी, अ, जो ई जी पी यू होता है वो नहीं मिलता, आई जी पी यू मिलेगा, यानी कि जो इंटीग्रेटेड होता है, अ, आपको अच्छा जी पी यू मिलता है, I x x ही मिल जाएगा, काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस देता है। इसके बाद अगर यहाँ पे बात करें सॉफ्टवेयर की, नोकिया में आपको यहाँ पे out of the box Windows 11 देखने को मिल जाएगा, जो कि आपको रेडमी में हो सकता है कि ना मिले, आपको विंडोज़ 10 ही मिले, लेकिन ये लोग ने ऑफिशियली कंफर्म किया है कि यहाँ पे आपको फ्री अपग्रेड मिल जाएगा विंडोज़ 11 में। इसके बाद अगर यहाँ पे बैटरी को लेकर बात करें तो यहाँ पे नोकिया ने कितना साइज़ दिया है ये ऑफिशियली नहीं बताया है, लेकिन यहाँ पे छः घंटे का बैटरी बैकअप कहा है। तो यहाँ पे ब्रांड जितना कहती है उतना मिलता तो नहीं है, लेकिन फिर भी आप लोग यहाँ पे साढ़े चार घंटे चार घंटे इतना मान सकते हैं। रेडमी की बात करें तो यहाँ पे हमको फोर्टी सिक्स वाट आवर वाला हमको यहाँ पे बैटरी का बैकअप मिल जाएगा। तो यहाँ पे ये लोग ने ऑफिशियली बताया है यहाँ पे दस घंटे तक की बैटरी बैकअप मिलेगा। तो बैटरी बैकअप के मामले में डेफिनेटली रेडमी का लैपटॉप थोड़ा सा बेटर है। बाकी चार्जिंग स्पीड भी इसमें थोड़ी सी बेटर होगी, क्योंकि नोकिया में हमको सिर्फ और सिर्फ फिफ्टी सेवन what का ही जो एडेप्टर वो मिलता है और रेडमी में हमको थोड़ा सा बेटर मिल जाएगा, सिक्सटी फाइव what का देखने को मिल जाता है। बैटरी और चार्जिंग को लेकर रेडमी का लैपटॉप सही है। इसके बाद अगर यहाँ पे बात करें कुछ और अगर इंपॉर्टेंट फीचर्स को लेकर, तो दोनों ही लैपटॉप में हमको कोई भी फिंगरप्रिंट या तो फेस अनलॉक का ऑप्शन नहीं मिलता है। वाईफाई काफ़ी लेटेस्ट है, डुअल बैंड मिल जाएगा, तो कनेक्टिविटी काफ़ी अच्छी मिल जाएगी। और ब्लूटूथ वर्जन नोकिया ने ऑफिशियली तो नहीं बताया, लेकिन अगर फाइव दे रखा होता तो बताते हैं लोग, तो इसीलिए यहाँ पे फोर पॉइंट टू ही होगा। बाकी रेडमी में आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छा मिल जाता है, फाइव पॉइंट ओ मिल जाएगा। इसके बाद जो स्पीकर्स आउटपुट आपको दोनों में अच्छा मिलता है, डुअल स्टीरियो स्पीकर्स मिल जाएगा, तो वहाँ पे आपको कोई भी इशू नहीं आएगा। इसके बाद अगर यहाँ पे बात करें वेरिएंट और रेट की, तो यहाँ पे नोकिया का लैपटॉप दो, दो वेरिएंट में लॉन्च किया गया है, रेडमी का एक ही सिंगल वेरिएंट में लॉन्च किया गया है। लेकिन जो रैम जो मिलती है आपको दोनों में L P D D R four वाली मिल जाती है, जो कि बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज़ वाली है, और रोम आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है। यहाँ पे आपको कोई भी साटा एस एस डी नहीं मिलती, यहाँ पे आपको N V M S S D मिलती है, जो कि काफ़ी फास्ट होती है। इसके बाद अगर यहाँ पे फाइनल ओपिनियन की बात की जाए तो यहाँ पे नोकिया जो है ये भी काफ़ी सही है, जैसे कि इसका फॉर्म फैक्टर काफ़ी अच्छा है, तो आप लोग अगर फील्ड वर्क करना चाहते हैं तो डेफिनेटली इसकी तरफ जा सकते हैं। बाकी रेडमी में आपको पोर्ट्स थोड़ी सी ज़्यादा मिल जाती है, परफॉर्मेंस अच्छी मिल जाती है। इसके बाद आपको यहाँ पे जो बेसिकली बैटरी और चार्जिंग इसको भी लेके आला लैपटॉप थोड़ा सही है। अब यहाँ पे फाइनल ये सवाल आता है कि यहाँ पे कौन से काम के लिए कौन सा लैपटॉप लिया जाए, तो यहाँ पे नोकिया से स्टार्टिंग करते हैं। अगर आप लोग एक स्टूडेंट है, आपको कोडिंग करनी है, इसकी तरफ जा सकते हैं आप लोग। इसके बाद आपको अगर यहाँ पे वीडियो एडिटिंग करनी हो तो आप लोग यहाँ पे जो एडवांस जो फुल एच डी वाली जो होती है, फोर के वाली मैं यहाँ पे नहीं कर रहा हूँ क्योंकि फोर के वाले में थोड़ा सा लैग कर जाएगा। और जो फुल एच डी वाली जो एडिटिंग होती है वो लोग आप इसमें आराम से कर पाएंगे। इसके बाद गेमिंग जो है वो आप लो और मीडियम सेटिंग में आराम से खेल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। तो इन सब कामों के लिए आप इसको ले सकते हैं। प्लस टैली वाली तो सब मतलब आराम से मतलब इसमें रन हो ही जाएगा। बाकी अगर यहाँ पे रेडमी की बात करें तो यहाँ पे जैसे कि दोनों ही लैपटॉप में हमको यहाँ पे इंटेल की तरफ से आने वाला कोर आई फाइव तो मिलता है। रेडमी में यहाँ पे ध्यान दिया होगा कि यहाँ पे एच वाला यहाँ पे आपको प्रोसेसर मिलता है, मतलब एच मतलब होता है परफॉर्मेंस। तो यहाँ पे जो परफॉर्मेंस है इस पे यहाँ पे ज़्यादा यहाँ पे ध्यान दिया गया है। तो यहाँ पे जो काम आप लोग नोकिया में कर सकते हैं वही काम आप यहाँ पे रेडमी में भी कर पाएंगे, लेकिन आपको एक्स्ट्रा स्मूथनेस देखने को मिल जाएगी। मतलब जैसे गेमिंग है थोड़ी सी और बेटर हो जाएगी। इसके बाद जो यहाँ पे वीडियो एडिटिंग है और भी ज़्यादा यहाँ पे स्मूथनेस आपको देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पे अगर आपको एक्स्ट्रा स्मूथनेस चाहिए तो आप डेफिनेटली यहाँ पे रेडमी की तरफ जा सकते हैं। तो यहाँ पे मेरी मानिए तो आप लोग यहाँ पे नोकिया का लैपटॉप तभी लीजिएगा जब आपको यहाँ पे रेडमी से थोड़ा सा सस्ता मिल रहा हो, वरना फिर यहाँ पे रेडमी का लैपटॉप I think ये बेटर है। तो I hope यहाँ पे मैंने सब कुछ क्लियर कर दिया। तो यहाँ पे वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। जय हिंद, जय भारत।